जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका examPar यूट्यूब चैनल में। आज की क्लास में हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज आप सभी के लिए क्लास लाई जाती है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आप सभी के लिए यहाँ पर करवाए जाते हैं और सभी के लिए नए वर्ष की बहुत बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं। और आप सभी का यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 50 यहाँ पर दिया गया है। 50 में आप सभी के लिए चयन करना है। अपने ही सुख दुख के रंग में रंग कर प्रकृति को देखा तो क्या देखा, मनुष्य सब कुछ नहीं है, प्रकृति का अपना रूप भी होता है। यह कथन किसका है बताइए, चयन करिएगा। महावीर प्रसाद द्विवेदी, नंददुलारे वाजपेयी, रामचंद्र शुक्ल या नामवर सह। क्या है आप सभी का सही आंसर? क्वेश्चन महत्वपूर्ण यहाँ पर दिया गया है, 50वां क्वेश्चन है और 50 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर क्या है सही आंसर? सी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है रामचंद्र शुक्ल। रामचंद्र शुक्ल जी का ये कथन माना जाता है। सी वाला विकल्प यहाँ पर जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। बिल्कुल संध्या जी, रामचंद्र शुक्ल आपका यहाँ पर सही आंसर है कि अवचेतन विज्ञान के प्रभाव से हिंदी साहित्यकार के चिंतन और भावना में गहराई, सूक्ष्मता और प्रखरता आई है। यह कथन किसका है? इक्यावन चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? सुबह क्या हुआ कि लाइव क्लास का शेड्यूल कर दिया और उसके बाद जो है मंदिर चलेगा पूजा करने, और फिर मंदिर गए तो भक्ति में लग गए और फिर 11 बजे आए तो फिर वो लाइव क्लास हो ही नहीं पाई, तो इस कारण जो है वो शेड्यूल भी बंद नहीं कर पाए क्योंकि मोबाइल सब घर पे ही रखा था और फिर क्लास हो ही नहीं पाई सुबह। तो अब एक क्लास हो रही है अपनी, तो सभी के लिए नए वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं और ना 2024 के आने की खुशी, ना 2023 के जाने का गम। हमें तो खुशी उस दिन होगी जब हम, हमें तो खुशी तब होगी जब हम जो है क्या हो जाएंगे, सफल हो जाएंगे। तो इसलिए अपन को 2024 में ये मान के चलो, मान के नहीं ये पक्का ही कर लो अपन को कि एक वैकेंसी अपनी है। 2024 में कुछ भी हो जाए एक वैकेंसी अपने नाम की लिख कर रख लो कि 2024 में एक वैकेंसी जो भी जिस जो है परीक्षा की तैयारी कर रहा हो, सभी के लिए अभी से जो है लिख के रख लेना है। 2024 में 2023 जैसा भी गया वो तो गया, अब अब 2024 में अपन को जो है एक वैकेंसी अपने नाम की लिख के रख लेना कि एक वैकेंसी तो लेकर ही रखेंगे, चाहे कुछ हो जाए। तो सभी के लिए जो है नए वर्ष की शुभकामनाएं हैं। और इसी के साथ अपना क्वेश्चन नंबर इक्यावन यहाँ पर दिया गया है। नवचेतन विज्ञान के प्रभाव से हिंदी साहित्यकार के चिंतन और भावना में गहराई, सूक्ष्मता और प्रखराई है, प्रखरता आई है। यह कथन किनका माना जाता है? तो इक्यावन में आपका डॉक्टर नगेंद्र सही आंसर होंगे। विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर दिया गया है, चंचलता चंचला स्नान कर आवे चंद्रिका पर्व में जैसी, उस पावन तन की शोभा आलोक मधुर थी ऐसी। ये पंक्तियां किस रचना से ली गई हैं, ये आप सभी के लिए चयन करना है। क्या होगा आप सभी का सही answer? Aarti ji, M S Verma ji, Lovely ji, Pankaj ji, Vipul ji, Muknat ji. Question यहाँ पर बावन दिया गया है, बावन में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक आप सभी का सही आंसर है। आंसू आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। आंसू आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, 2023 दिया गया है, देखिएगा, सॉरी तेईस तिरपनवा क्वेश्चन दिया गया है कि इस देश के कोटि कोटि मनुष्यों को ज्ञान का आलोक देना, उनमें आत्म गौरव का संचार करना, रोग और शोक से, भूख और प्यास से उनका उद्धार करना ही आज के साहित्य का काम है। यह कथन किसका है बताइएगा, चयन करिएगा। पंकज जी, सुनैना जी, तिरपनवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, तिरपन में क्या होगा सही आंसर बताइए। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और कल रात वाली क्लास भी अपनी नहीं हो पाई थी, इसी कारण नहीं हो पाई थी। सब रात में भी जो है मंदिर गए थे तो वहां पर भी जो है भक्ति में लग गए शाम को आठ बजे से, तो आठ बजे से एक बज गया रात में, मंदिर में मंदिर में ही रहे और इस कारण कल रात वाली क्लास भी नहीं हो पाई और सुबह वाली क्लास भी नहीं हो पाई। लेकिन अब अपनी जो है रेगुलर क्लास चलेंगी। इस देश के कोटि कोटि मनुष्यों को ज्ञान का आलोक देना, उनमें आत्मगौरव का संचार करना, रोग और शोक से, भूख और प्यास से उनका उद्धार करना ही आज के साहित्य का काम है। यह कथन किनका माना जाता है? तिरपन में हजारी प्रसाद द्विवेदी आप सभी का सही आंसर है। क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, चौवनवा क्वेश्चन है, छायावाद एक दार्शनिक अनुभूति है, यह कथन किसका है?
हाँ मनीषा जी बताइएगा, क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है। और हाँ दिनेश जी, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौवन में छायावाद एक दार्शनिक अनुभूति है, कथन किसका माना जाता है? चौवन में शांति प्रिय द्विवेदी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। शांति प्रिय द्विवेदी आप सभी का यहाँ पर सी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है? क्वेश्चन आपका यहाँ पर पचपन दिया गया है। शमशेर की आत्मा ने अपनी अभिव्यक्ति का एक प्रभावशाली भवन अपने हाथों तैयार किया है। उस भवन में जाने से डर लगता है, उसकी गंभीरता प्रत्न साध्य पवित्रता के कारण। यह कथन किसका है? ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। क्वेश्चन महत्वपूर्ण यहाँ पर दिया गया है। दशरथ राम इंद्रस मिश्र है, मुक्तिबोध है, रामचंद्र शुक्ल है, रामविलास शर्मा है। इनमें से आप सभी के लिए पचपन में चयन करना है। कौन सा विकल्प आप सभी का सही आंसर होगा? तो पचपन में विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है बिंदु जी बी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है, यानी कि मुक्तिबोध आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। मुक्तिबोध आप सभी का सही आंसर है। बैर क्रोध, बैर क्रोध का आचार मुरब्बा है, यह कथन किसने कहा है? बताइएगा, चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है छप्पन और छप्पन में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? सभी लोग बताएंगे। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया, बिल्कुल सरल है तो सभी से बन जाएगा। बैर क्रोध का आचार्य मुरब्बा है, यह कथन रामचंद्र शुक्ल जी का माना जाता है। ये वाला विकल्प जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया है संतावनवा क्वेश्चन है कि मैं उन व्यक्तियों से, मैं उन व्यक्तियों में से हूं और ऐसे व्यक्तियों की संख्या शायद दिन प्रतिदिन घटती जा रही है जो भाषा का सम्मान करते हैं और अच्छी भाषा को अपने आप में एक सिद्धि मानते हैं। यह कथन किसका माना जाता है? संतावन में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। कौन सा विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है? क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है, क्या होगा आप सभी का सही आंसर? तो क्वेश्चन संतावन यहाँ पर दिया गया है, संतावन में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर क्या है सही आंसर? सभी लोगों ने यहाँ पर डी बताया, अज्ञेय आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, अज्ञेय आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कामायनी महाकाव्य असंदिग्ध है, परंपरा का नितांत है, निर्वाह है, प्रसाद के स्वभाव के विपरीतता, अतः कामायनी भारतीय और पाश्चात्य काव्यशास्त्र दोनों में से किसी एक के लक्षणों का पूर्ण रूप से खोजना व्यर्थ है। यह कथन किसका माना जाता है? अंठावन में आप सभी के लिए चयन करना है, नामवार से महावीर प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर नगेंद्र या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी।
किनका कथन माना जाता है? अंठावन में आप सभी के लिए चयन करना है। तो ये कथन माना जाता है किनका? विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा सी, यानी कि डॉक्टर नगेंद्र आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन आपका यहाँ उनसठ दिया गया है। उनसठ में बताना है यह यानी कि छायावादी काव्य, यह सरासर हिमाकत है, दृष्टता और अहम मान्य अहम मान्यता का हम चुनौती चुनौती रेनेस्त के सिवाय और क्या हो सकता है? यह कथन किसका माना जाता है बताइएगा। रामनरेश त्रिपाठी, दिनकर, महावीर प्रसाद द्विवेदी या फिर मुक्तिबोध। क्वेश्चन आप सभी का यहाँ पर उनसठ दिया गया है। उनसठ में आप सभी के लिए सही आंसर चयन करना है। कौन सा विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा? तो दिनेश जी, राजीव जी, आनंद जी, पारू जी, विकल्प नंबर सी सही आंसर होगा। महावीर प्रसाद द्विवेदी जी जो है उन्हीं का ये कथन माना जाता है। महावीर प्रसाद द्विवेदी आपका सही आंसर है। कामायनी को छायावाद का उपनिषद किसने कहा है? क्वेश्चन नंबर साठ यहाँ पर दिया गया है। साठ में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर बताइएगा। आरती जी नहीं, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा चयन करिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। कामायनी को छायावाद का उपनिषद किसने कहा है? तो साठ में आप सभी का सही आंसर है शांति प्रिय द्विवेदी ने। किन्होंने कहा है? शांति प्रिय द्विवेदी जी जो है इन्होंने कामायनी को क्या कहा है? छायावाद का उपनिषद कहा है। सी वाला विकल्प है आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर इकसठवां क्वेश्चन है। इकसठवां क्वेश्चन देखिएगा, पहले जैसे गाथा या गाहा कहने से प्राकृत का बोध होता है, वैसे पीछे दोहा या दुहा कहने से अपभ्रंश के लोक प्रचलित काव्य भाषा का बोध होता है। यह कथन किसका माना जाता है? क्वेश्चन आप सभी का यहाँ पर इकसठ में आप सभी के लिए चयन करना है। इकसठ में आप सभी का सही आंसर क्या होगा? रामचंद्र शुक्ल, नामवर से डॉक्टर नगेंद्र, नंद दुलारे वाजपेयी। बताइएगा कौन सा विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। इकसठ में चयन करना है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है रामचंद्र शुक्ल जी जो है उन्हीं का ये कथन माना जाता है। रामचंद्र शुक्ल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, साहित्य का चरम मान रस ही है जिसकी अखंडता में व्यष्टि और समष्टि, सौंदर्य और उपयोगिता, शाश्वत और सापेक्षित का अंतर मिट जाता है। यह कथन किसका माना जाता है? बासठ में आप सभी के लिए चयन करना है। नामवर से है मुक्तिबोध, डॉक्टर नगेंद्र, शांतिप्रिय द्विवेदी। आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा?
चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण है पुष्पराज जी, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है बासठ में विकल्प नंबर यहाँ पर क्या है बासठ में सही आंसर विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर सी सही आंसर है। डॉक्टर नगेंद्र जी जो है उन्हीं का ये कथन माना जाता है। डॉक्टर नगेंद्र आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर प्रयोगवाद को बैठे ठाले का धंधा किसने कहा है? नंद दुलारी वाजपेयी, मुक्तिबोध, डॉक्टर बच्चन सिंह, महादेव वर्मा। चौसठ नहीं तिरसठवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, बताइए। प्रमोद जी, संजू जी, क्या होगा सही आंसर? प्रयोगवाद को बैठे ठाले का धंधा किसने कहा है? ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर तिरसठ में विकल्प नंबर यहाँ पर एक जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है तिरसठ में नंद दुलारे वाजपेयी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। नंद दुलारे वाजपेयी आपका सही आंसर है। व्यक्तिवादी कविता का प्रमुख स्वर निराशा का है, अवसाद का है, थकान का है, टूटन का, चाहे किसी भी परिप्रेक्ष्य में हो, यह कथन किसका है? ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। क्वेश्चन नंबर चौसठ मुक्तिबोध, डॉक्टर देवराज, रामविलास शर्मा, रामदरस मिश्र, बताइएगा, चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। तो विकल्प नंबर यहाँ पर चौसठ में जिन्होंने डी चयन किया रामदरस मिश्र, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। रामदरस मिश्र आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया। इसमें संदेह नहीं है कि काव्य रीति का सम्यक समावेश पहले पहल केशव ने किया। हिंदी में रीति ग्रंथों की अविरल और अखंडित परंपरा का प्रवाह केशव की कवि प्रिया की प्राह पचास वर्ष पीछे चला, वह भी एक विभिन्न आदर्श को लेकर, केशव के आदर्श को लेकर नहीं। यह कथन किसका है? पैंसठ में आप सभी लोग चयन करिएगा। रामचंद्र शुक्ल, मुक्तिबोध, निराला, नामवर से है, क्या होगा सही आंसर? अरविंद जी, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। यहाँ पर पैंसठ में विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, यानी कि साहिन जी रामचंद्र शुक्ल यहाँ पर सही आंसर होंगे। रामचंद्र शुक्ल जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है, यहाँ पर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर छियासठ दिया गया है। प्रत्येक मनुष्य के जीवन के अनेक अनुभव ऐसे होते हैं जिनका सार्वजनिक प्रकाशन संबंध व्यक्तियों के प्रति अन्याय अथवा कृतज्ञता और समाज के प्रति अभद्रता का द्योतक माना जाता है। यह कथन किसका माना जाता है? क्वेश्चन आप सभी का यहाँ पर छियासठ दिया गया है। छियासठ में आप सभी के लिए चयन करना है। क्या है सही आंसर? महावीर प्रसाद द्विवेदी, नंददुलारे वाजपेयी, नामवर सिंह, डॉक्टर नगेंद्र। तो आप सभी का यहाँ पर सतीश जी सही आंसर होगा।
क्या होगा सही आंसर? विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर छियासठ में डी सही आंसर है। डॉक्टर नगेंद्र जी का ये कथन माना जाता है। डॉक्टर नगेंद्र आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है? क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया गया सड़सठवां क्वेश्चन है कि दर्शन में जो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है, राजनीति में जो साम्यवाद है, वही साहित्य में क्या है? प्रगतिवाद है। यह कथन किसका है? डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त, रामचंद्र शुक्ल, मुक्तिबोध या फिर नंद दुलारी वाजपेयी। चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? दर्शन में जो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है, राजनीति में जो साम्यवाद है, वही साहित्य में प्रगतिवाद है। यह कथन किनका माना जाता है? तो आप सभी का सही आंसर है सड़सठ में ये वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है। डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त यहाँ पर सही आंसर होंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर दिया गया है अड़सठवां क्वेश्चन है। अड़सठ में आप सभी के लिए चयन करना है। प्रयोगवादी कविता में युग से उत्पन्न अनास्था, शंका, घुटन, कुंठा, भग्नाशा में से एक नए पथ के अन्वेषण की व्याकुल भावना दिखलाई पड़ती है। एक कवि एक नए मार्ग का अनुसंधान करने के लिए व्याकुल है। यह कथन किसका है? क्वेश्चन नंबर अड़सठ में आपके लिए बताना है। डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त, मलयज, रामविलास शर्मा, विजयदेव नारायण शाही। क्या होगा सही आंसर? अड़सठ में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। अड़सठ में क्या है आप सभी का सही आंसर? कंचन जी, राखी जी, तनु जी, आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी, यानी कि डॉक्टर रामविलास शर्मा जी जो है उन्हीं का ये कथन माना जाता है। रामविलास शर्मा आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया तुलसीदास उत्तर भारत समस्त जनता के हृदय मंदिर में प्रेम पूर्ण पूर्ण प्रेम प्रतिष्ठा के साथ विराज रहे हैं। यह कथन किसका माना जाता है? नामवर सह, मुक्तिबोध या फिर नंद दुलारी वाजपेयी, रामचंद्र शुक्ल। उनहत्तर में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, बताइए। हाँ आनंद जी, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। क्या है सही आंसर? उनहत्तर में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर डी, रामचंद्र शुक्ल जी जो है उन्हीं का ये कथन माना जाता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। अगला क्वेश्चन है, मैं उर्दू और हिंदी का दुआब हूँ, यह कथन किसका माना जाता है? सत्तर में आप सभी के लिए सही आंसर चयन करना। शमशेर बहादुर से, मलयज, रामचंद्र शुक्ल, गणपति चंद्रगुप्त। क्या होगा सही आंसर? चयन करिएगा सभी लोग। साधना जी, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। मैं उर्दू और हिंदी का दुआब हूँ, यह कथन किसका माना जाता है? सत्तर में आप सभी का सही आंसर है, ये कथन माना जाता है।
सत्तर में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, यानी कि शमशेर बहादुर सिंह जी का ये कथन माना जाता है। बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, प्रयोगवादी कवियों ने आक्रोश, झुंझलाहट, व्यंग विद्रोह, सत्य कथन, स्व विश्लेषण तथा तत्व निरूपण में अपने बौद्धिक उत्कर्ष का परिचय दिया है। यह कथन किसका? सेवेंटी वन में आप सभी के लिए सही आंसर चयन करना है। हाँ पुष्पराज जी वो जो है सुबह वाली क्लास में शेड्यूल करके चले गए थे, उस क्लास का मंदिर चले गए थे और फिर वहां से जो है लेट हो गए थे आने में, इसलिए जो सुबह वाली क्लास है वह नहीं हो पाई थी। अंश जी बिल्कुल, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इकहत्तर में आप सभी का सी वाला विकल्प सही आंसर है। यहाँ पर इकहत्तर में डॉक्टर नगेंद्र आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। डॉक्टर नगेंद्र जी का ये कथन माना जाता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर बहत्तर दिया गया है, भारतेंदु ने हिंदी साहित्य को एक नए मार्ग पर लाकर खड़ा किया है, वे साहित्य के नए युग के प्रवर्तक थे। यह कथन किसका माना जाता है? सेवेंटी टू में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, बताइए। रामचंद्र शुक्ल, नामवर सिंह, डॉक्टर नगेंद्र, मुक्तिबोध। सेवेंटी टू में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, कौन सा विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है सेवेंटी टू में विकल्प नंबर एक सही आंसर है। रामचंद्र शुक्ल यहाँ पर सही आंसर है। रामचंद्र शुक्ल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर दिया गया तिहत्तरवा क्वेश्चन है, अच्छी हिंदी बस एक व्यक्ति लिखता था बाल मुकुंद गुप्त। यह कथन किसका है? तिहत्तर में आप सभी लोग बताइए। डॉक्टर बच्चन से, नंद दुलारे वाजपेयी, महावीर प्रसाद द्विवेदी, नामवर से। तिहत्तर में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? अच्छी हिंदी बस एक व्यक्ति लिखता था बाल मुकुंद गुप्त। यह कथन किनका माना जाता है? तिहत्तर में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है सतीश जी विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? जिन्होंने सी चयन किया महावीर प्रसाद द्विवेदी, उन्हीं का ये कथन माना जाता है। महावीर प्रसाद द्विवेदी आप सभी का यहाँ पर सी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया, अनुभूति ही वह मूल शक्ति है जो रचना को प्राण देती है। यह कथन किसका माना जाता है? क्वेश्चन नंबर चौहत्तर में चयन करना है। Mahavir Prasad Dwivedi, Nirala, Vijaydev Narayan Shahi, doctor Nagendra. Question number चौहत्तर में आप सभी के लिए चयन करना है, बताइएगा क्या होगा सही आंसर।
स्पेशल हिंदी और आप सभी का सही आंसर है यहाँ पर अनुभूति ही वह मूल शक्ति है जो रचना को प्राण देती है, यह कथन किनका माना जाता है? तो डॉक्टर नगेंद्र आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। डॉक्टर नगेंद्र आपका सही आंसर है। नाद सौंदर्य से कविता की आयु बढ़ती है, यह कथन किसका है? पचहत्तर में चयन करना है। महावीर प्रसाद द्विवेदी, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, शांति प्रिय द्विवेदी, बताइए। आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है पचहत्तर में नाद सौंदर्य से कविता की आयु बढ़ती है, यह कथन किनका माना जाता है? तो पचहत्तर में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर सी वाला विकल्प सही आंसर है। रामचंद्र शुक्ल जी जो है उन्हीं का ये कथन माना जाता है कि ना, नाद सौंदर्य से कविता की आयु बढ़ती है। किनका कथन है? रामचंद्र शुक्ल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, प्रयोगवाद का कोई बात नहीं, हम वादी नहीं रहे ना ही है ना प्रयोग अपने आप में इष्ट साध्य है और इस तरह कविता का भी कोई बात नहीं आता हमें प्रयोगवादी कहना उतना ही सार्थक या निरर्थक है जितना हमें कवितावादी कहना। यह कथन किसका माना जाता है? छिहत्तर में सही आंसर चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण है। भारतेंदु, रामचंद्र शुक्ल, अज्ञेय, निराला, ये चार विकल्प यहाँ पर दिए गए हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा छिहत्तर में विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर डी सही आंसर है। अज्ञेय जी जो हैं सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, उन्हीं का ये कथन माना जाता है। विकल्प नंबर चार आप सभी का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है दीपक जी, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सतहत्तर है। जिस साहित्यकार का भाव जगत जितना विस्तृत, अनेक रूप तथा समृद्ध होगा उतना ही व्यापक उसका साहित्य भी होगा। यह कथन किसका है? सतहत्तर में बताइए, नामवार से है या फिर डॉक्टर नगेंद्र, रामनरेश त्रिपाठी या निराला? यहाँ पर निराला लिखा है तो चयन करिएगा सतहत्तर में आप सभी का सही आंसर। बातें नहीं करिएगा, आंसर बताते जाइएगा और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 77 में चयन करना है तो आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी डॉक्टर नगेंद्र आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। डॉक्टर नगेंद्र जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। लोक हृदय में लीन होने की दशा का नाम रस दशा है, यह कथन किसका है? अठहत्तर में चयन करिएगा, मुक्तिबोध, मलयज, डॉक्टर नगेंद्र या फिर रामचंद्र शुक्ल। अठहत्तर में बताएं लोक हृदय में लीन होने की दशा का नाम रस दशा है।
यह कथन किसका माना जाता है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? अठहत्तर में चयन करना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और विकल्प नंबर आप सभी का डी सही आंसर है। रामचंद्र शुक्ल जी जो हैं वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। रामचंद्र शुक्ल आप सभी का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर आप सभी का उन्यासीवा क्वेश्चन है। मैं उपन्यास को मानव चरित्र का चित्र मात्र मानता हूँ। मानव चरित्र पर प्रकाश डालना और उसके रहस्यों को खोलना ही उपन्यास का मूल तत्व है। यह कथन किसका माना जाता है? उन्यासी में चयन करिएगा। प्रेमचंद या हजारी प्रसाद द्विवेदी, नंदुलारी वाजपेयी या फिर महावीर प्रसाद द्विवेदी। चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर उन्यासी में विकल्प नंबर एक सही आंसर है प्रेमचंद। आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है प्रेमचंद, जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर अस्सी है। जब मनुष्य का हृदय अपनी अभिव्यक्ति के लिए व्याकुल हो उठा तभी स्वच्छंद छंद में उसकी छाया अंकित हुई। यह कथन किसका माना जाता है? अस्सी में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। बताइएगा डॉक्टर देवराज, रामदरस मिश्र, रामकुमार वर्मा, महादेव वर्मा। अस्सी में आप सभी के लिए चयन करना है। जब मनुष्य का हृदय अपनी अभिव्यक्ति के लिए व्याकुल हो उठा तभी स्वच्छंद छंद में उसकी छाया अंकित हुई। यह कथन किसका माना जाता है? तो अस्सी में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी यानी कि महादेव वर्मा। सी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। महादेव वर्मा आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कवि और कविता कैसा गंभीर विषय कहने की आवश्यकता नहीं है, पर इस विषय में बहुत मोटी मोटी बातें मोटे तौर पर कही गई हैं। यह कथन किसका है? इक्यासी में चयन करिएगा। नामबार से रामनरेश त्रिपाठी, त्रिलोचन, रामचंद्र शुक्ल, बताइए किनका कथन माना जाता है? इक्यासी में सही आंसर चयन करिएगा और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है इक्यासी में विकल्प नंबर सी सही आंसर होगा रामचंद्र शुक्ल। रामचंद्र शुक्ल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है? क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर दिया गया है बयासीवा क्वेश्चन है, काव्य की विषय वस्तु का निर्माण मूलतः अनुभूति और विचार के आधार पर होता है, किंतु प्रबंध काव्य में कथा अर्थात घटना प्रधान का भी समावेश अनिवार्यता रहता है। यह कथन किसका माना जाता है? बयासी में आप सभी के लिए चयन करना है, बताइए। बयासी में आप सभी का सही आंसर क्या होगा, चयन करिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है।
राजन जी, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा बयासी में विकल्प नंबर जिन्होंने भी चयन किया है यहाँ पर बी वाला विकल्प है डॉक्टर नगेंद्र, उनका यहाँ पर सही आंसर है। डॉक्टर नगेंद्र आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर तिरासी, भाषा अनायास लब्ध वस्तु नहीं है, उसके लिए साधन और तपस्या की आवश्यकता है। साधन, त्याग और बलिदान के द्वारा सीखी गई भाषा ही सहज भाषा है। यह कथन किसका माना जाता है? पंत, निराला, हजारी प्रसाद द्विवेदी, प्रेमचंद। तिरासी में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, बताइए। रमेश जी, कंचन जी, आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा तिरासी में। ये कथन जो दिया गया है किनका माना जाता है, तो हजारी प्रसाद द्विवेदी यहाँ पर सही आंसर है। सी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे, हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका सही आंसर है। छायावादी कहे जाने वाले कवियों में महादेव वर्मा ही रहस्यवाद के भीतर रही है। यह कथन किसका माना जाता है? चौरासी में चयन करिएगा। रामचंद्र शुक्ल, मुक्तिबोध, निराला, बच्चन से चौरासी में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? छायावादी कहे जाने वाले कवियों में महादेव वर्मा ही रहस्यवाद के भीतर रही है। यह कथन किसका माना जाता है? क्वेश्चन नंबर चौरासी में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। तो विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर ए वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, यानी कि रामचंद्र शुक्ल जी जो हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, उन्हीं का एक कथन माना जाता है। ये वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर पचासी वा क्वेश्चन है, साहित्य सृजन तथा भावुकता का उद्देश्य व्यक्ति का संस्कार होता है। उसके मतानुसार साहित्य का उद्देश्य सूक्ष्म, आंतरिक एवं शाश्वत होता है। तत्कालिक प्रभाव साहित्य की सिद्धि नहीं है। यह कथन किसका है? पचासी में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, बताइए क्या है आप सभी का सही आंसर। रामचंद्र शुक्ल, रामबार सिंह, डॉक्टर नगेंद्र, रामनरेश त्रिपाठी, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर यहाँ पर पचासी में सही आंसर क्या होगा? पचासी में आप सभी के लिए सही आंसर बताना है। तो विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर पचासी का? पचासी में आप सभी का विकल्प नंबर जो यहाँ पर सही आंसर है वह एक सही आंसर होगा, यानी कि रामचंद्र शुक्ल जी जो है उन्हीं का एक कथन माना जाता है।
रामचंद्र शुक्ल नहीं, डॉक्टर नगेंद्र होंगे यहाँ पर सही आंसर। सी वाला विकल्प जो है यहाँ पर डॉक्टर नगेंद्र कर लीजिएगा, विकल्प नंबर सी सही आंसर है डॉक्टर नगेंद्र। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया कि जिस कवि में कल्पना की समाहार शक्ति के साथ भाषा की समाहार शक्ति जितनी अधिक होगी उतना ही वह मुक्तक की रचना में सफल होगा। यह क्षमता बिहारी में पूर्ण रूप से विद्यमान थी। यह कथन किनका माना जाता है? छियासी में चयन करिएगा, छियासी में क्या होगा सही आंसर? सीमा जी, तो आप सभी का यहाँ पर छियासी में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? रामचंद्र शुक्ल, अज्ञेय या फिर यहाँ पर निराला या डॉक्टर बच्चन से हैं। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है छियासी में विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। ये वाला विकल्प रामचंद्र शुक्ल यहाँ पर सही आंसर है। रामचंद्र शुक्ल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सतासी, हालावाद प्रगति प्रयोग का पूर्वाभास है, यह कथन किसका है? हालावाद प्रगति प्रयोग का पूर्वाभास है, यह कथन डॉक्टर बच्चन से, रामचंद्र शुक्ल, मुक्तिबोध, निराला। सतासी में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। सतासी में आप सभी का सही आंसर क्या होगा चयन करिएगा। चार विकल्प यहाँ पर दिए गए हैं, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा सतासी का विकल्प नंबर एक डॉक्टर बच्चन सिंह जी जो हैं उन्हीं का ये कथन माना जाता है। डॉक्टर बच्चन सिंह आप सभी का सही आंसर है। छायावाद गीति काव्य है, प्रेम काव्य है, प्रकृति काव्य है, यह कथन किसका माना जाता है? अठासी में आप सभी के लिए चयन करना महादेव वर्मा, डॉक्टर देवराज, रामदरस मिश्र या फिर पंत, इन चार विकल्पों में से चयन करिएगा। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। छायावाद गीति काव्य है, प्रेम काव्य, प्रकृति काव्य है, यह कथन किसका माना जाता है बताइएगा। रविंद्र जी और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। तन्मय जी, विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? अठासी में, अठासी में आप सभी का सही आंसर बी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है। डॉक्टर देवराज आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। डॉक्टर देवराज आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। काव्य के तीन सर्वमान्य तत्वों भाव, कल्पना और बुद्धि में मैं भाव को ही आधार मानता हूं, शेष दोष के सहायक हैं, यह कथन किसका है? नवासी में चयन करिएगा। रामचंद्र शुक्ल है, नामबार से है, डॉक्टर नगेंद्र, रामनरेश त्रिपाठी, इनमें से आप सभी के लिए चयन करना है। क्या होगा सही आंसर बताइएगा, चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? शॉर्टेज राज आज नहीं है भैया, जन्मदिन हमारा। क्या होगा आप सभी का सही आंसर चयन करिएगा। अर्चना लोधी जी, बिल्कुल आपके लिए भी नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। क्वेश्चन नंबर नवासी में चयन करना है तो विकल्प नंबर आप सभी का सी सही आंसर है। डॉक्टर नगेंद्र जी जो है उन्हीं का ये कथन माना जाता है।
ठाकुर बहुत ही सच्चे उमंग के कवि थे, इनमें कृत्रिमता के लेस नहीं है। ना तो कहीं व्यर्थ का शब्दाडंबर है, ना कल्पना की झूठी उड़ान है और ना अनुभूति के विरुद्ध भावों का उत्कर्ष है। यह कथन किसका माना जाता है? नब्बे में आप सभी के लिए चयन करना है, बताइए। चयन करिएगा रामचंद्र शुक्ल, मुक्तिबोध पंत या फिर त्रिलोचन। नब्बे में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? नब्बे में आप सभी का सही आंसर है रामचंद्र शुक्ल। विकल्प नंबर ए वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, रामचंद्र शुक्ल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोही छायावाद है, यह कथन किसका माना जाता है? बताइएगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर नगेंद्र, रामकुमार वर्मा, महादेव वर्मा। क्या है आप सभी का सही आंसर? चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और आप सभी का सही आंसर स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोही छायावाद है, यह कथन किनका माना जाता है? तो 91 में आप सभी का सही आंसर है, ये कथन डॉक्टर नगेंद्र जी का माना जाता है। बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, डॉक्टर नगेंद्र। साहित्य की सबसे बड़ी उपयोगिता इस बात में है, वह मनुष्य को मनुष्य मानता है। जिस साहित्य के संकीर्ण स्वार्थों के बंधन से मुक्त होने की प्रेरणा नहीं मिलती, वह साहित्य दो कौड़ी के मूल का भी नहीं है। यह कथन किसका माना जाता है? बानवे में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। बानवे में आप सभी का सही आंसर होगा हजारी प्रसाद द्विवेदी, नंदुलारी वाजपेयी, डॉक्टर हरदेव बाहरी या फिर अज्ञेय। क्वेश्चन यहाँ पर बानवे दिया गया है और बानवे में आप सभी का सही आंसर होगा ये वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी जो हैं उन्हीं का ये कथन माना जाता है। विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर जो एक है वह आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, चौरानबेवा क्वेश्चन है, कामायनी को मानवता का रसात्मक इतिहास किसने कहा है? चौरानबे में चयन करना है। प्रेमचंद, बालकृष्ण भट्ट, रामदरस मिश्र, नंदुलारी वाजपेयी, बताइए। नहीं दीपक जी, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा चौरानबे में कामायनी को मानवता का रसात्मक इतिहास किसने कहा है? चौरानबे में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर डी वाला विकल्प नंद दुलारे वाजपेयी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। नंद दुलारे वाजपेयी जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है पंचानवे, जब कोई व्यक्ति अपनी अनुभूति की इस प्रकार अभिव्यक्ति कर सकता है कि वह सभी के हृदय में समान अनुभूति जगा सके तो पारिभाषिक शब्दावली में हम कह सकते हैं कि उसमें साधारणीकरण की शक्ति विद्यमान है। यह कथन किसका माना जाता है? पंचानवे में चयन करना है, बताइएगा। महावीर प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर नगेंद्र, रामनरेश त्रिपाठी या फिर डॉक्टर बच्चन सिंह।
लाइक अवश्य करते जाइएगा। पंचानबे में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी, यानी कि डॉक्टर नगेंद्र जी जो है उन्हीं का ये कथन माना जाता है। डॉक्टर नगेंद्र आप सभी का सही आंसर है। प्रबंध प्रबंध प्रबंधकार कवि की भावुकता का सबसे अधिक पता है देखने से चल सकता है कि किसी व्याख्यान से अधिक मर्मस्पर्शी स्थलों को पहचान सका है या नहीं। यह कथन किसका माना जाता है? क्वेश्चन नंबर छियानवे में चयन करना है। रामचंद्र शुक्ल, नामबार से, डॉक्टर नगेंद्र बच्चन से। छियानवे में आप सभी का सही आंसर क्या होगा? नित्य जी, वंदना जी, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा छियानवे में। आज का चैलेंज प्रश्न है जिसका आंसर आप सभी लोग कमेंट में जरूर बताएंगे। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। रोज आप सभी के लिए निरंतर क्लासें लाई जाती हैं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके लिए जो है अब करवाए जाएंगे। रोज एक अब जो है नौ बजे भी रात्रि में एक क्लास होगी और रात्रि में दस बजे भी क्लास होगी, तो उन दोनों क्लासों में सभी लोग जुड़िएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन वहां पर भी आप सभी के लिए लाए जाएंगे। एम एस वर्मा जी, अर्चना जी, प्रेम जी, आनंद जी, संध्या जी, मंजू जी, संजू जी, बबीता जी, पंकज जी, दिनेश जी, मानसी जी, मनीषा जी, शिल्पा जी, राजीव जी, रीता जी, बिंदु जी, कंचन जी, बबीता जी, राजन जी और नम्रता जी, वंदना जी, कुलदीप जी, लवली जी, तनु जी, प्रमोद जी, दीपक जी, भावना जी, सुनैना जी, कंचन जी, पारू जी, मंजू जी, अनित जी, सभी के लिए पुनः एक बार फिर से नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी के लिए। पारू जी, सतीश जी, दीपक जी, तनु जी, शिल्पा जी, प्रियंका जी और संजू जी, निशा जी, रीता जी, नम्रता जी, अर्चना जी, ममता जी, दिनेश जी, राखी जी, मनीषा जी, उमेश जी, राजीव जी, अंजू जी, सीमा जी, भावना जी, कंचन जी, कुमुद जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।